हेलो दोस्तों, India में सबसे पहले Realme company ने फरवरी 2020 में 5G फ़ोन लॉन्च किया था। तब से लेके अब तक India में टोटल 10 करोड़ से ज़्यादा 5G फ़ोन्स बिक चुके हैं। मतलब कि India में 10 करोड़ से ज़्यादा लोगों के पास अभी 5G फ़ोन है। शायद आपके पास भी 5G फ़ोन हो या फिर आप नया फ़ोन लेने के बारे में सोच रहे हो तो आप एक 5G फ़ोन लेने के बारे में ही सोच रहे होंगे। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि India के किसी भी पार्ट में अभी तक 5G technology लॉन्च नहीं हुई है। तो ऐसा क्यों है कि India में अभी तक 5G technology आई ही नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी India में 10 करोड़ से ज़्यादा लोगों के पास 5G फ़ोन है? देखिए, इसके बहुत से रीजंस हैं। इसी रीजंस की हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और ये भी पता करेंगे कि कब India में 5G technology आएगी। अभी तक जो गवर्नमेंट ने इसके ऊपर प्लानिंग की है और जो आने वाले 26 जुलाई 2022 को गवर्नमेंट ने 5G spectrum की ऑप्शन रखी है, उसमें क्या-क्या होगा, उसके बाद 5G technology कब India में एक्चुअल में ground level पे आएगी, उन सब चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Last week government of India ने 5G spectrum auction की डेट है जो वो फाइनल कर दी है और ये डेट है 26 जुलाई 2022। इस स्पेक्ट्रम की ऑक्शन में बहुत सी बड़ी बड़ी कंपनीज हिस्सा लेंगी, जैसे कि जियो, भारती एयरटेल और वोडाफोन आइडिया। ऐसा नहीं है कि जो 5G spectrum की ऑक्शन के तुरंत बाद ही India में 5G services launch हो जाएंगी। उसके लिए जो, जो टाइम पीरियड है वो थोड़ा 6 से 7 हफ्ते लगते हैं। उसके बाद भी, यानी कि आप मान के चलो कि जो 26 जुलाई 2022 को ऑक्शन होगी, उसके बाद डेढ़ से 2 महीने में जो है 5G जो सर्विसेज है वो India में अवेलेबल होंगी। लेकिन उसके बाद भी जो ये सर्विसेज हैं वो पूरे पैन India level पे नहीं होंगी। जो गवर्नमेंट ऑफ India की प्लानिंग है उसके अकॉर्डिंग जो देश की तेरह थर्टीन जो मेजर सिटीज़ हैं सबसे पहले 5G services उनमें आएंगी और उसके बाद एक से डेढ़ साल का समय लगेगा पूरे India में 5G services available होने में, क्योंकि जो भी प्रेजेंट जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो 4G को सपोर्ट करता है। जो भी आपके घरों के आसपास, आपके शहर में, आपके गांव में जो भी टावर्स लगे होंगे वो टेलीकॉम टावर्स हैं, वो 4G को सपोर्ट करते हैं। उनको 5G के लिए अपग्रेड करना पड़ेगा, तो उसके लिए एक से डेढ़ साल का समय तो लगेगा। तो उसके बाद आप मान के चलो कि अगर आपके पास 5G फ़ोन है, आप उसके अंदर 5G चलाना चाहते हो तो आपको एक से डेढ़ साल का वेट करना पड़ेगा। अगर आप जो मेजर थर्टीन सिटीज़ मैंने आपको बताई जिस पे सबसे पहले 5G launch हो रहा है उसमें नहीं रहते हैं तो।
जैसा कि मैंने आपको बताया कि India में 5G spectrum auction की डेट है वो फाइनल हो चुकी है। तो आपके दिमाग में ये बात तो ज़रूर आई होगी कि ये 5G spectrum auction है क्या, इसमें क्या चीज़ ऑक्शन की जाती है। तो मैं आपको इसके बारे में थोड़ा ब्रीफ में बता देता हूँ। तो जैसे मान लो कि आप कोई भी फ़ोन, आप कोई कोई भी वायरलेस डिवाइस है वो यूज़ कर रहे हो, जैसे आपका सेल फ़ोन हो गया, आपके घर में वाईफाई लगा होगा, या फिर आपके घर में एंड्रॉयड टीवी होगा, या फिर रेडियो, कोई भी वायरलेस डिवाइस है वो एक से दूसरी जगह कनेक्ट करने के लिए एक सिग्नल्स का यूज़ करता है। जैसे मान लो कि आप फ़ोन कर रहे हो किसी को, तो आपके फ़ोन से जो सिग्नल्स निकलेंगे वो आपके नियरेस्ट टावर पे जाएंगे। जो सिग्नल्स है वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने के लिए एयर वेव्स का यूज़ करते हैं। आपके जो घर में, आपके घर के आसपास जो भी टावर लगा होगा उससे आपका कोई डायरेक्ट कनेक्शन तो है नहीं, वो जो भी आप कॉल करते हैं, जो भी सिग्नल आपके फ़ोन से निकलता है, जो भी सिग्नल आपके वाईफाई से निकलते हैं, वो सारे एक एयर वेव के ज़रिए जो है ट्रैवल करते हैं। और जो ये एयर वेव्स हैं वो एक सिग्नल्स को दूसरे सिग्नल से कनेक्ट करने का काम करती हैं। और ये एयर वेव्स अलग अलग फ्रीक्वेंसीज पे काम करती हैं ताकि जो, जो इनमें इंटरफेरेंस ना हो सके। तो इसी फ्रीक्वेंसीज को जो एयर वेव्स की है उसको हम स्पेक्ट्रम कहते हैं। तो किसी भी स्पेक्ट्रम ऑक्शन में क्या होता है कि एयर वेव्स को अलग अलग फ्रीक्वेंसीज पे अलग अलग कंपनीज को सेल किया जाता है, इसी को हम स्पेक्ट्रम ऑक्शन बोलते हैं। तो किसी भी कंट्री के जियोग्राफिकल एरिया में जो भी एयरवेव्स ट्रैवल करती हैं उन पे उस कंट्री की गवर्नमेंट का अधिकार होता है। तो इस केस में इंडियन गवर्नमेंट का अधिकार जो भी India में एयरवेव्स ट्रैवल करती हैं उन पे है। तो इन एयरवेव्स को अलग अलग फ्रीक्वेंसीज पे जो इंडियन गवर्नमेंट है वो प्राइवेट कंपनीज को बेचती है ताकि जो प्राइवेट कंपनीज हमें 5G services है जो वो अवेलेबल करवा सकें। इसी प्रोसेस को स्पेक्ट्रम ऑक्शन कहा जाता है। तो फाइनली अब आपको ये चीज़ समझ में आ गई है कि स्पेक्ट्रम ऑक्शन क्या होती है, और आपको ये भी पता लग गया कि India में 5G services हैं वो कब अवेलेबल होंगी। तो India की जो मेजर थर्टीन सिटीज़ हैं जो मैंने आपको पहले बताई थी, उनमें 5G services अगर गवर्नमेंट के हिसाब से 26 जुलाई 2022 को ये ऑक्शन हो जाती है तो उसके एक से डेढ़ महीने के अंदर अंदर, जैसे कि जुलाई में हो रही है तो सितंबर में आप मान के चलो कि तेरह जो मेजर सिटीज़ हैं उनमें 5G services available हो जाएंगी, और उसके बाद एक से डेढ़ साल का समय लगेगा पूरे पैन India level पे 5G services available होने में। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। धन्यवाद।